अपने दर्शकों को Prayagraj लेकर चलते हैं। अवधेश मोहम्मद मोइन वहां पर मौजूद हैं। मोइन, Prayagraj इसलिए बहुत ज्यादा खास हो जाता है क्योंकि अतीक-अशरफ केस के बाद पहली बार मुख्यमंत्री आ रहे हैं Prayagraj में। क्या तस्वीरें, क्या तैयारी वहां पर?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अब से तकरीबन दो घंटे के बाद यहां पहुंचने वाले हैं और मंच की तस्वीरें आपको दिखाना चाहेंगे। तैयारियां पूरी हो गई हैं और बेहद खास मुख्यमंत्री का कार्यक्रम आज का इसलिए है क्योंकि अतीक-अशरफ मर्डर केस, इसके साथ साथ उमेश पाल शूटआउट केस के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ आज पहली बार Prayagraj आ रहे हैं और ये उनकी जो जनसभा होनी है जहां से वो चुनावी हुंकार भरेंगे वो उसी पश्चिमी विधानसभा सीट पे होनी है जहां पर कभी अतीक अहमद और उसके परिवार का दबदबा हुआ करता था। अतीक अहमद इस सीट से लगातार पांच बार विधायक चुना गया था। इसके साथ साथ उसका भाई खालिद अजीम उर्फ अशरफ भी एक बार विधायक चुना गया था। तो अतीक के गढ़ में अतीक के खात्मे के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ यहां से पूरे प्रदेश को क्या संदेश देंगे, पूरे देश को क्या संदेश देंगे, ये देखने वाली बात होगी। तो आप तस्वीरें देख सकते हैं कि मंच सजकर तैयार है और बस मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आने का इंतजार है। कल शाम की बात करें तो कल शाम यहाँ तेज तूफान आया था, तेज बारिश हुई थी, उससे यहाँ की जो व्यवस्थाएं हैं वो प्रभावित हो गई थी, व्यवस्थाओं में खलल पड़ा था। लेकिन उसके बाद पूरी रात यहाँ पर युद्ध स्तर पर काम हुआ और यहाँ रात को पानी भरा हुआ था। लेकिन आप देखिए कि अब मंच सजकर तैयार है, लोग भी धीरे धीरे आना शुरू हो गए हैं, सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं और देखिए कई भाजपा के कार्यकर्ता भी यहाँ पर आ गए हैं। हम जल्दी जल्दी उनसे भी बात कर लेते हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार उनके अंदर किस तरीके का उत्साह है। योगी की जनसभा में आए हैं और उठने में इतनी देर लगा रहे हैं,
अरे नहीं सर जी, उठने में देर नहीं लगा रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं अपने नेता का और पूरे जोश से हम लोग भरे हुए हैं और आज ये रैली को हमें सफल बनाना है।
किस तरीके का उत्साह है, किस तरीके का इंतजार है, किस तरीके की बेकरारी है,
माननीय योगी आदित्यनाथ जी को देखने की बेकरारी है हम लोगों की, क्योंकि उन्होंने जो है जो काम किया हमारे प्रदेश में वो बहुत ही जो है आ,
किस तरीके का संदेश लगता है निकल कर आ जाएगा यहाँ से?
बस यही है, गुंडा राज खत्म है यूपी में।
गुंडा राज खत्म है, लगता है कि सीएम जो है अतीक-अशरफ मर्डर केस पर भी कुछ बोलेंगे जरूर,
भाई Prayagraj की धरती पे आ रहे हैं तो मुझे लगता है कि कुछ न कुछ जो है वो उनको बोलना चाहिए यहाँ पे इस और उसी क्षेत्र में आ रहे हैं और इससे पब्लिक में और जोश भरेगा, क्योंकि जो हमारा नगर निकाय का चुनाव होने वाला है उसमें जोश तो है ही है पब्लिक।
उसी क्षेत्र में आ रहे हैं। बिल्कुल साफ तौर पर समझा जा सकता है कि लोगों को इस बात का बेसब्री से इंतजाम है कि सीएम योगी आदित्यनाथ जब यहां पर आएंगे तो अतीक-अशरफ मर्डर केस पर क्या कुछ कहते हैं, उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से माफिया राज पर अंकुश लग रहा है उस पर क्या कुछ कहते हैं, कानून व्यवस्था को लेकर क्या कुछ कहते हैं, इस बात का लोगों को बेसब्री से इंतजार है। और यही वजह है कि अभी मुख्यमंत्री को यहां पहुंचने में तकरीबन सवा दो ढाई घंटे का वक्त है, लेकिन जो जनसभा स्थल है धीरे धीरे कर लोगों की भीड़ से खचाखच भरने वाला है। वैसे भी एक बार फिर से मंच की तस्वीरें दिखाते हुए आपको बताना चाहेंगे कि यहाँ जो थीम तैयार की गई है, थीम यही है कि माफिया मुक्त Prayagraj और प्रगतिशील Prayagraj.
जी बिल्कुल, माफिया मुक्त Prayagraj, और देखने वाली बात होगी कि आज क्या संदेश जाता है।
और ठीक सामने देखिए एक सिक्योरिटी के लोग।
बहुत शुक्रिया मोइन तस्वीर दिखाने के लिए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।